हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे sp cook में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी छोले का चटपटी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे कुकर बिठा लेती हूँ और ऑयल डालूँगा। ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें ऑनियन डाल दूँगी और एक मैंने यहाँ सूखा मिर्ची उसको मैं थोड़ा तोड़कर ऐसे डाल दी हूँ। थोड़ा सा हल्का सा ऐसे फ्राई करूँगी, तो ज़्यादा प्याज फ्राई ना हो, थोड़ा बहुत फ्राई हो तब तक। अभी देखो मैंने होल नाइट इसे भिगो के रखा था छोले, अभी इसको ऐड कर लूँगी। ऐसे थोड़ा सा एक दो मिनट अच्छे से फ्राई करूँगी और फिर मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करूँ ताकि नमक इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। तो प्लीज़ दोस्तों एंड तक बने रहना और बताना आपको ये चटपटी कैसा लगा। और देखिए इसे मैं अच्छे से ऐसे थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। और फिर यहाँ पे मैंने फ्राई किया हुआ चुमीन रखी थी, जो मतलब जीरा पाउडर, उसे थोड़ा सा ऐड करूँगी क्योंकि मुझे बाद में भी ऐड करना है ये वाला पाउडर। तो अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मैं इसे सिंपल तरीके से बनाई हूँ, आप चाहो तो कुछ मसाला भी डाल सकते हो। और यहाँ पे मैंने हाफ टमाटर कट करके रखी थी, उसे ऐड कर लूँगी। और टमाटर डाली हूँ तो इसमें हल्का सा मुझे सॉल्ट भी डालना है। पहले मैं पानी ऐड कर लूँगी। और देखिए इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। सॉल्ट देख लूँगी सही है या नहीं। तो थोड़ा कम लगा इसलिए मैं थोड़ा सा हल्का सा सॉल्ट ऐड करूँ क्योंकि मैंने टमाटर ऐड किया है इसलिए। और फिर इसमें सीटी लगा लूँगी और मैं इसे मीडियम फ्लेम में तीन से चार सीटी आने दूँगी ताकि अच्छे से मेरा जो छोले हैं वो गल जाए। और दोस्तों होल नाइट आप इसे भिगोना अभी मैं बंद कर ली हूँ और कुछ टाइम छोड़ लूँ सीटी निकलने तक। अभी देखिए सीटी निकल गया है तो देख लेते हैं। थोड़ा सा इसमें पानी है और आपको दिखाती हूँ कि ये वाला गला है नहीं सही से। देखिए हो गया है। तो अभी मैं इसका थोड़ा सा हाई फ्लेम में इसका पानी सब सूखने तक इसे बिठाऊंगी। अभी देखिए कितने अच्छी तरीके से ये बन गया है। तो अभी ऐसे आप लोग घर पे अपना चटपटी बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट करना और प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। जो भी न्यू है सब्सक्राइब करने के लिए थोड़ी ना कुछ देना पड़ता है। तो प्लीज़ दोस्तों आपका लाइक कमेंट मेरे लिए बहुत मोटिवेशन लाएगा। तो अभी मैं इसे सर्व करूँगी। सबसे पहले मैं इसे निकाल लूँगी। देखिए ये पूरा हिट है और मैं इस पे डालने के लिए कुछ कट करके रखी हूँ, जैसे कि ओनियन और खीरा, प्याज, खीरा और कैरेट यानी कि गाजर। और इसे मैं अच्छे से बारीकी से कट कर रखी हूँ। इसमें सजा लूँगी अभी।
और आपके पास अगर कुछ चटपटी मसाला हो, इसे ऊपर से ऐड कर सकते हैं। जैसे अमचूर पाउडर हो या फिर चाट मसाला हो। और हल्का सा मैं इसमें चिली पाउडर ऐड करूँगी ताकि ये अच्छा लगे और भी। आप आपके बेसिक ऐड कर सकते हो। और फिर मैं आपको बोल रही थी ना, फ्राई किया हुआ जीरा का पाउडर मैंने रखा है तो उसे हल्का सा ऐड कर लूँगी। और मैं यहाँ पे हल्का सा सॉल्ट ऐड करूँगी ताकि ये जो डाली हूँ ना, कटी हुई प्याज और जैसे खीरा सब में अच्छे से मिक्स हो सके, फीका ना लगे, बेहतरीन लगे। आप चाहें तो इसमें ब्लैक सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं और मैं यहाँ पे एक पिंच छोटा सा लेमन ऐड कर लूँगी ताकि ज़्यादा नहीं ऐड करूँ और ये चटपटी और भी बेहतर लगे इसलिए। तो चलिए दोस्तों, अब मुझे मेरे कमेंट करना, लाइक ज़रूर करना और मेरा एल आता है फाइव पी एम तो प्लीज़ मेरे एल में से भी आना। और जो भी न्यू है मेरे चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ अगले वीडियो में। तो देखिए कितना अच्छा चटपटी है, आप लोग इसे ज़रूर घर पे ट्राई करना और मुझे बताना आपको कैसा लगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में। बाय, अल्लाह हाफिज़।